हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का त्रिपाठी Sociology चैनल में। तो जो मैंने कल आप लोग को दिया था वीडियो या महिला हिंसा शोषण पे जो था हमारा, तो उसमें जो S O C five zero five वाला जो पेपर है सोसाइटी वाला, तो उसमें आया था लिखने को। मैंने कल हिंसा वाले पे वीडियो आप लोग को दिया था, उसका ही कुछ बचा था जो मैंने बोला था आप लोग को कि इसका ही नेक्स्ट वीडियो मैं दूंगी, तो ये उसी में उसी का है। अगर आप लोग उसको लिख रहे हैं तो उसके जस्ट बाद इसको लिखिए लिखिएगा, क्योंकि हज़ार वर्ड का है तो I think सात आठ पेज तो लिखना बनता है। तो वो जो मैंने वीडियो दिया उसमें मैक्सिमम चार पेज के आसपास आपका हो जाएगा। अगर आप कितना भी फैला के लिखेंगे तो चार पेज तो हो ही जाएगा। फिर ये ये जो मैं आपके नेक्स्ट वीडियो फिर दे रही हूँ, ये भी उसमें ही आप लोग लिख लिखिएगा, क्योंकि आठ नौ पेज आप लोग लिख लें तो बढ़िया रहेगा। तो हम देखते हैं कि उसके बाद से हमें क्या लिखना है। तो पहले इसके पहले का जो हमारा पॉइंट था वो मैंने घरेलू हिंसा पे मैंने लिखवाया था। अब किस प्रकार से, मतलब हिंसा भी कई कई तरह से होते हैं महिलाओं पे, जैसे कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न का, ये सारी चीज़ें जो हैं, तो इसे भी जब हमें शोषण ही लिखना है, हिंसा लिखना है, क्या क्या है, तो शोषण भी हिंसा में ही आता है, तो वो हम देख लेंगे। तो हम हेडिंग डालेंगे कि कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन शोषण। तो इसमें है कि यौन शोषण अपने आप में एक व्यापक अवधारणा है। यौन शोषण का अर्थ केवल महिलाओं के शारीरिक शोषण से ही नहीं, अपितु महिला व पुरुष के बीच अंतर शारीरिक लाभ, उनके शरीर या रंग पर की गई कोई टिप्पणी, गंदे मजाक, छेड़खानी, जानबूझकर किसी तरीके से उनके शरीर को छूना, उनसे जुड़ी किसी कर्मचारी द्वारा फैलाई गई यौन संबंध की अफवाह, अपमानजनक तस्वीरें, ये सभी यौन शोषण पर प्रभाव डालती हैं। यौन शोषण का मतलब ये ये सारी चीज़ें भी उसे यौन शोषण पे इफ़ेक्ट करती हैं। तो वीडियो पॉज कीजिए आप लोग, पॉज करके आप लोग इसको लिख लीजिए। फिर हम देखते हैं कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के जो कारण है वो कौन-कौन से कारण हैं। तो हम सर्वप्रथम ये देखते हैं कि पहला जो कारण है वो है कि आर्थिक असुरक्षा की भावना कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न व छेड़छाड़ को प्रश्रय देती है। ये महिलाएं न सिर्फ कार्यस्थल पर बल्कि परिवहन व अन्य स्थानों पर भी छेड़छाड़ का शिकार होती हैं। दूसरा हम देखते हैं कि यौन शोषण के प्रति समाज में महिलाएं सामान्यतः जागरूक नहीं होती, अतः वह इसको पहचान नहीं पाती हैं। तीसरा है कि कई बार महिलाएं कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न का विरोध इसलिए नहीं करती कि उन्हें लगता है कि बदनामी उन्हीं की होगी। चौथा हम देखते हैं कि वर्तमान समय में आज भी कुछ महिलाएं इस पूर्वाग्रह से ग्रसित हैं कि वे पुरुष के सापेक्ष कमतर हैं, वह कुछ नहीं बिगाड़ सकती। यह मानसिक उसमें हीनता की भावना पैदा करती है। जैसे महिलाओं को लगता है कि वो पुरुष का कुछ नहीं कर सकती, मतलब पुरुष कितना भी कंप्लेन करेंगी पुरुष का वो कुछ कर नहीं सकती हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं महिलाओं की हीनता का स्वीकार है।
तो मतलब हीनता की भावना पैदा करता है। फिर हम देखते हैं कि कार्यस्थल पर यौन हिंसा को लेकर जो प्रावधान किए गए हैं वो क्या थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि निजी एवं सार्वजनिक कार्यस्थलों पर महिलाओं को यौन उत्पीड़न से बचाने के उद्देश्य से सांसद ने 2013 में तो कार्यस्थल पर महिलाओं को यौन उत्पीड़न से बचाने के उद्देश्य से सांसद जो संसद है हमारा वो 2013 में दो हज़ार तेरह में एक अधिनियम पारित किया जिसका नाम था कि sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2030 था, जिसमें ये कार्यस्थल पर जो महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न हो रहा था, छेड़खानी हो रही थी, उनसे संबंधित अधिनियम था। फिर हम देखते हैं कि इस फैसले के पश्चात कानून रूप से कार्यस्थल पर पीड़ित यौन पीड़िता के लिए यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध निवारण हेतु 2013 के अधिनियम में निम्न प्रावधान किए गए। मतलब ये जो 2013 का अधिनियम बनाया गया उसमें पहला था कि कार्यस्थल पर यौन शोषण की परिभाषा को विस्तृत किया गया, जिसमें महिलाओं को धमकी के विरुद्ध कार्यवाही, स्वास्थ्य शिक्षा सॉरी स्वास्थ्य और सुरक्षा आदि शामिल थी। दूसरा था इस अधिनियम में संगठित एवं असंगठित क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र के अलावा ग्राहकों, खरीदारों के साथ साथ घरेलू कामगारों को भी जोड़ा गया था। मतलब ये था, मतलब इसमें ये था कि जो एन जी ओज़ थे वो भी इसमें शामिल थे, साथ ही साथ ग्राहक, ठीक है, और घरेलू कामगार, मतलब घर पे भी जो हिंसाएँ होती थी ये सब भी इस अधिनियम के तहत शामिल थी। फिर महिलाओं के विरुद्ध जो हिंसा है उसे हम देखते हैं कि महिलाओं के विरुद्ध हिंसक घटनाओं के विभिन्न अवस्थाएँ हैं, जैसे गर्भाधारण पूर्व, पूर्व मतलब गर्भधारण जब होता है तो उसमें ये आ, मतलब ये क्रोमोसोम के द्वारा ये पता कर मतलब ये पता लगाया जाता है कि जो भ्रूण में जो बच्चा पल रहा है वो कैसा है, वो कन्या है या फिर आ, तो अगर सॉरी कन्या है, बालक है या बालिका है या इससे रिलेटेड, तो यहाँ पे अगर उन्हें पता चलता है कि एक कन्या भ्रूण है तो उसका हत्या करवा दिया जाता है। जन्म से पूर्व बच्चा मतलब बच्ची अगर पेट में है तो उसे जन्म से पूर्व ही मार दिया जाता है। बालिका अवस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था एवं वृद्धावस्था, यानी कि गर्भ में धारण करने से लेकर के उसके जन्म से लेकर बालिका अवस्था से लेते हुए किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था एवं वृद्धावस्था तक उसके साथ हिंसाएँ की जाती है, यौन उत्पीड़न का शिकार होती हैं, छेड़खानियाँ होती हैं, उनके उनको गंदे नज़र से देखा जाता है। मतलब जन्म से ही जब भी उनका जन्म होता है तब से लेकर के और जब तक उनकी मृत्यु नहीं हो जाती तब तक वो कहीं ना कहीं शिकार की मारी होती हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे इसको डिस्क्राइब किया है, तो आप लोग देख लीजिए। आई आई थिंक ये सही होगा आप लोग के लिए। तो हम देखते हैं कि सबसे पहले हम बनाएंगे कि महिलाओं के विरुद्ध जो हिंसा है वो किस प्रकार से, किस प्रकार मतलब कितनी विशेषताएं हैं। तो पहला है कि ऑनर किलिंग द्वारा, दूसरा है अश्लील चित्रण द्वारा, तीसरा छेड़छाड़ एवं यौन उत्पीड़न द्वारा, और चौथा है एसिड हमले द्वारा, पांचवा है यौन हिंसा और छठवां है वेश्यावृत्ति, सातवां है महिलाओं का शोषण, दहेज प्रथा, घरेलू हिंसा, भ्रूण हत्या, तो ये सब विशेषताएं हैं इसकी। फिर हम देखते हैं कि महिला उत्पीड़न के कुछ कारण हैं, जिसमें वैश्यावृत्ति, वैश्यावृत्ति जो है वो हम देख लेते हैं कि ये क्या है। वैश्यावृत्ति भी कहीं ना कहीं घरेलू हिंसा और सॉरी महिला हिंसा, घरेलू हिंसा, इन सब के, इन सबको इफेक्ट करती है। तो हमें ये भी जानना चाहिए कि वैश्यावृत्ति क्या है। तो वैश्यावृत्ति का अभिप्राय एक स्त्री के यौन व्यवहार से है जो बाहर या बिना विवाह के व्यापारिक आधार पर स्थापित करती है। वैश्यावृत्ति धार्मिक और नागरिक समूह द्वारा वर्जित है और कानून द्वारा भी प्रतिबंधित है। सभी लोगों की दृष्टि में यह निंदनीय है। अकॉर्डिंग टू जॉफ्री, जॉफ्री ने कहा कि इन्होंने इसको परिभाषित करते हुए इसके तीन तत्व बताए। तो वो पहला मतलब इसके प्रकार, भारत में वैश्यावृत्ति का अनुमान कर पाना काफ़ी कठिन है, फिर भी कम से कम तीन प्रकार की वेश्याएँ पाई जाती हैं, जिसमें सामान्य वेश्याएँ हैं, दूसरा प्राइवेट वेश्याएँ सॉरी वेश्याएँ हैं और तीस, तीसरा है ग्रुप सॉरी गुप्त वेश्याएँ। तो जो सामान्य वेश्याएँ हैं वो क्या होती है कि वो जो कोठों पर खुले रूप में कार्य करती हैं उन्हें सामान्य कहते हैं, और प्राइवेट मतलब ये होती है कि वो एक व्यक्ति की रखैल होती है, ठीक। और गुप्त वेश्याएँ मतलब जो गुप्त रूप से वेश्याएँ वेश्या भी करती है और अपना सामान्य एवं जो सामाजिक स्थान जो है उसका वो उसको भी वो बना कर रखती है, मतलब छुपा के करती हैं। फिर हम देखते हैं कि वेश्यावृत्ति के कारण क्या है। तो इसके कारण है जिसमें पहला है समाज में स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों की संख्या का ज़्यादा होना एवं उनका सामाजिक एवं आर्थिक रूप से कमज़ोर होना। मतलब ये इफ़ेक्ट करता है कि महिलाएं जो हैं उनकी ज़रूरतें भी बहुत सारी होती हैं। अगर घर में तीन चार लड़कियां हैं तो I think अभी अब की बात नहीं कर रहे हैं, तो उसकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जो पिता है या भाई है या जो भी परिवार को चला रहा है वो सक्षम नहीं हो पाता है। तो उसके लिए क्या किया जाए, मतलब उसके लिए जो, और एक तरफ से ये भी देखते हैं कि महिला और पुरुष में अगर हम देखते हैं तो पुरुषों की आ, आ, मतलब महिला की अपेक्षा पुरुषों की जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। तो लोग ये लोग उसे अट्रैक्ट करते हैं कि मैं पैसा दूंगा, मैं ये करूंगा, जिससे ये कहीं मतलब आर्थिक रूप से कमज़ोर होने के कारण कहीं ना कहीं वो आ, ब, आ, मतलब दूसरे पुरुष के साथ उसको वो करना ही ज़्यादा सही लगता है कि वो आ, वो सही रहेगा। तो उसके वजह से कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करता है वेश्यावृत्ति के लिए। फिर हम देखते हैं कि समाज द्वारा वेश्यावृत्ति की जो स्वीकार्यता है वो भी नहीं है। तीसरा है कि पारिवारिक वेश्यावृत्ति के कारण वेश्याओं की कन्याओं को समाज द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता, परिणाम स्वरूप वो अपनी माँ की वृत्ति को अपनाने के लिए बाध्य होती हैं। धन की लालसा, ये भी कहीं ना कहीं इफेक्ट करता है। फिर है गलत संगत के कारण, जीविका जीविकोपार्जन के कारण भी है, और अन्य कर्मों में सॉरी अन्य कामों में अत्यंत श्रम एवं वेतन का कम होना, मतलब कि और जो भी कार्य है उसमें ये है कि आ, अत्यंत श्रम मतलब अत्यधिक श्रम है, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और जो वेतन है वो कम देना पड़ता है, तो इसकी अपेक्षा वो उसे ही ज़्यादा आसान समझते हैं और वेश्यावृत्ति को अपनाते हैं। फिर हम देखते हैं कि वेश्याएँ तथा स्त्रियों को व्यापार में संलग्न अनेक व्यक्ति भोली भाली बालिकाओं को भविष्य का लालच देकर इन्हें व्यवसाय में प्रवेश कराते हैं। तो उत्पीड़न के जो प्रकार हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो उत्पीड़न के जो प्रकार हैं वो निम्नलिखित इस प्रकार से हैं कुछ, जिसमें पहला है हमारा शारीरिक उत्पीड़न, दूसरा है मानसिक उत्पीड़न, तीसरा मौखिक उत्पीड़न, चौथा आर्थिक उत्पीड़न, पांचवा यौन उत्पीड़न, छठा सामाजिक उत्पीड़न, सातवां है सांस्कृतिक उत्पीड़न और आठवां है पारिवारिक उत्पीड़न। तो ये सब इफ़ेक्ट करता है महिला उत्पीड़न में, जिससे शारीरिक रूप से उन्हें उत्पीड़ित किया जाता है, फिर मानसिक रूप से भी, फिर मौखिक मतलब कुछ कह, कुछ ऐसा कह देना भी, आर्थिक पैसे के रूप से भी उन्हें होता है, यौन उन्हें मतलब ना चाहते हुए भी किसी के साथ अगर ज़बरदस्ती का यौन संबंध बनाना पड़ता है। फिर सामाजिक उत्पीड़न, समाज भी कहीं ना कहीं उन्हें उत्पीड़ित करती है। कुछ संस्कृतियाँ भी हमारी ऐसी हैं जो महिलाओं को उत्पीड़ित करने में योगदान देती हैं। पारिवारिक उत्पीड़न तो बहुत ही है। तो ये सब प्रकार हैं, इसको आप चाहें तो डिफाइन कर सकते हैं और मुझे लगा कि ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो मैंने उसको डिफाइन नहीं किया है। फिर हम देखते हैं कि according to Simone de Beauvoir Beauvoir Simone de Beauvoir जो है उन्होंने कहा कि समाज लड़के व लड़कियों में अंतर करना बहुत कम समय में ही शुरू कर देती है। जैसे लड़कियों को उन्हें खेलने के बचपन में उन्हें खेलने के लिए भिन्न भिन्न खिलौने दिए जाते हैं। लड़कों को प्रायः बंदूक और लड़कियों को गुड़िया। लड़कों को कारें ही क्यों दी जाती है, ये एक क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखते हैं कि दरअसल खिलौने जो हैं वो बच्चों को यह बताने का माध्यम बन जाता है कि भविष्य में उनका कार्य कैसा होने वाला है, मतलब अलग-अलग कार्य हैं उनके। और अगर गुड़िया, उन्हें गुड़िया दिया जाता है, उन्हें कार दिया जाता है, उन्हें बंदूक दिया जाता है, तो ये बताया जाता है कि तुम हमेशा शान से रहोगे और औरतें मतलब लड़कियाँ हमेशा झुक करके रहेंगी, ज़्यादा आवाज़ मतलब तेज़ आवाज़ में वो बात नहीं करती, हमेशा उनको ये सिखाया जाता है कि धीरे बोलो। कपड़े पहनने के भी आ, मतलब जो तरीके होते हैं उसमें भी कहीं ना कहीं बदलाव दिखाया जाता है। और तो फिर क्या होता है कि जो लड़कियाँ होती हैं उनके मतलब महिलाएँ जो हैं उन उनके अंदर कहीं ना कहीं इस चीज़ का भाव आ जाता है कि उन्हें लगता है कि वो अपने आप को पति या पिता की प्रतिष्ठा से जोड़ कर रखते हैं। उन्हें लगता है कि वो एक धन है और जो उनके शादी से पहले उनके पिता के पास है और शादी के बाद उन, उनके पति के पास है, जिसकी रक्षा उन्हें करनी चाहिए। तो वो अपने आप को एक प्रतिष्ठा से जोड़ लेती हैं एवं ऐसे में वे अपने अधिकारों के लिए लड़ने हेतु दूसरी महिलाओं से संबंध नहीं जोड़ पाती। अब क्या होता है कि मान लीजिए अगर किसी एक महिला को आ, कुछ प्रॉब्लम है तो वो किसी पुरुष से अगर कहने जाएगी तो आई थिंक वो पुरुष समझते समझते समझेगा, लेकिन अगर एक औरत है वो दूसरी औरत की तकलीफ़ को जल्दी समझेगी। तो जो महिलाएँ पीछे थी उसमें कहीं ना कहीं ये भी कारण थे कि महिलाएँ आपस में बातचीत नहीं करती थी। अगर अगर घर के पिता हैं वो बोल दें कि उन आगे वाले से बात नहीं करना है या तो वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती थी। तो और उस महिलाओं से संबंध नहीं जोड़ पाती थी। तो ये भी कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करता था महिलाओं की परिस्थिति को। फिर हम देखते हैं कि जब तक महिलाएँ अपने अधिकारों के प्रति पूरी जागरूक नहीं होंगी, उन्हें जो कुछ मिलता है वे उसी में रह जाती हैं। अपने मन को यह समझाकर कि यह सभी उनके भाग्य में ही लिखा है एवं एक दिन दैविक न्याय का उनके ऊपर प्रकाश होगा तथा तब वह हर प्रकार के दुख से मुक्त हो जाएंगी और इसी आशा में वह सब कुछ सहती रहती है। मतलब उन्हें ये लगता है कि जो कुछ भी हो रहा है ये उनके भाग्य में लिखा हुआ है। अगर धार्मिक मत से देखें तो I think सब यही सोचते हैं, लेकिन होना नहीं चाहिए ये सारी चीज़ें, क्योंकि अगर महिलाएं सशक्त नहीं होंगी, महिलाएं अगर मोर्चा नहीं उठाई रहती, महिला अगर अपने अधिकारों के लिए लड़ी नहीं रहती, तो आज भी महिलाओं की स्थिति वही रहती जो पहले की थी, जो प्राचीन समय महिलाओं की स्थिति थी, वही स्थितियाँ आज भी रहती। तो कोई दैवीय शक्ति अगर हम देखें तो दैवीय शक्ति हम मानते हैं, क्योंकि अगर हम धर्म को ना माने तो I think हम ज़िंदा ही नहीं रह पाएंगे। कहीं ना कहीं हमें लगता है कि हाँ धर्म है, लेकिन ऐसा थोड़ी ना कि हम करें ही ना कुछ, सब धर्म से होगा, तो बिल्कुल भी नहीं। हमें उस चीज़ के लिए कदम उठाना पड़ता है। फिर हम देखते हैं कि महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की प्रकृति, विस्तार और विशेषताएं क्या-क्या हैं, वो हम देख लेंगे। तो पहला है आपराधिक हिंसा, जिसमें बलात्कार, अपहरण और हत्या आदि शामिल है। घरेलू हिंसा, जिसमें दहेज संबंधी मृत्यु, पत्नी को पीटना, लैंगिक दुर्व्यवहार। सामाजिक हिंसा में पुत्र वधू को मादा भ्रूण मतलब भ्रूण की हत्या के लिए मजबूर करना, महिलाओं से छेड़छाड़, संपत्ति में महिलाओं को हिस्सा न देने मतलब हिस्सा देने से इनकार करना और अल्पवयस्क विधवा को सती होने के लिए बाध्य करना। तो ये हमारे महिलाओं के मतलब हिंसा में कहीं ये महिलाओं की हिंसा यहीं से ही तो शुरू ही हुए थे। फिर देखते हैं कि महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की शिकायतें की संख्या 2007 में 9853 से बढ़कर 2011 में 11419 हो गई। मतलब लगभग 16 प्रतिशत जो महिलाएं थी वो सशक्त होने लगी, अपने लिए लड़ने लगी, तो वृद्धि हुई। और अभी तो 2022 आते आते इनफैक्ट बहुत ही हो गई ये वृद्धि। तो भारत में निम्न प्रकार की महिलाएं हिंसा के शिकार होती हैं, जो कुछ इस प्रकार हैं। तो कौन-कौन सी महिलाएं हैं, किस प्रकार की महिलाएं हैं जो हिंसा के शिकार होती हैं, तो हम देखते हैं कि ऐसी महिलाएं जो असहाय और अवसादग्रस्त होती हैं, जिनका कोई नहीं होता, और ऐसी महिलाएं जिनकी आत्मछवि भी खराब होती है, कैरेक्टर जिनका खराब होता है, जो महिलाएं जवाब पूर्ण पारिवारिक स्थितियों में रहती हैं, जिन्हें समाजशास्त्रीय शब्दावली में सामान्य परिवार नहीं कहा जा सकता। मतलब ये कि कुछ फैमिली ऐसे हैं जैसे लड़की ये अगर किसी से बात कर ली तो क्यों की हो, क्या कर रही थी, ये सारी चीज़ें।
फिर हम देखते हैं कि जिनके पति पति या ससुराल वालों का विकृत व्यक्तित्व है, जिनके प्रति बहुधा मदिरा पान करते हैं, मतलब जिनके जो पति हैं वो बहुत अधिक मतलब अत्यधिक मात्रा में शराब वगैरह पीते हैं, जिनमें सामाजिक परिपक्वता की या सामाजिक वैयक्तिक प्रवीणताओं की कमी है, जिसके कारण उन्हें व्यवहार संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। फिर देखते हैं कि महिला के विरुद्ध हिंसा का वर्गीकरण क्या है। तो इसमें पहला है धन को लेकर की गई हिंसा, दूसरा है ये आप ना इसको अगर आप लोग चाहें तो ये वर्गीकरण जो है मैंने अभी जो प्रकार ऊपर बताया मानसिक, शारीरिक, पारिवारिक, उसके जस्ट नीचे आप लोग इसको अगर चाहें तो डाल सकते हैं, इसको डाल के, या फिर ऐसे भी सही है, ठीक है, लेकिन आई थिंक क्लासिफिकेशन काइंड से पहले होना चाहिए, मेरा मिस्टेक हो गया है, तो आप लोग देख लीजिए इसे, अगर पॉसिबल हो तो कीजिए, नहीं तो यहाँ भी तो कोई इशू नहीं है। तो पहला है धन को लेकर की गई हिंसा, दूसरा हिंसा जिसका उद्देश्य भोग विलास हो, तीसरा हिंसा जो पीड़ित प्रेरित हो, और चौथा है हिंसा जो तनावपूर्ण पारिवारिक परिस्थितियों के कारण होता हो, और पांचवा है अपराध करने वाले विकृत कारण हुई हिंसा। फिर स्त्रियों की हिंसा एवं उनकी परिस्थिति में सुधार से संबंधित कुछ कानूनी नियम बनाए गए, जिसमें हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम था 1929 संशोधन विधेयक था, हिंदू महिलाओं के संपत्ति के अधिकार का अधिनियम 1937, हिंदू विवाह अयोग्यता निवारण अधिनियम 1946, कारखाना अधिनियम 1948, हिंदू विवाह अधिनियम 1955, दहेज प्रतिबंध अधिनियम 1961, मातृत्व लाभ अधिनियम 1964, समान परिश्रमिक अधिनियम 1976, अपराधी संशोधन अधिनियम 1983, बाल विवाह निरोधक संशोधन अधिनियम 1976 और 1984 में पारिवारिक न्यायालय अधिनियम का पारित, और आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम प्रतिषेध और निवारण अधिनियम 2030। फिर ये भी चीज़ें, ये है सती प्रथा है, जौहर प्रथा, पर्दा प्रथा और देवदासी प्रथा, ये भी इफेक्ट करती थी। तो देवदासी प्रथा क्या है ये हम देख लेते हैं, ये तो हमें पता ही है, सती, जौहर, पर्दा, ये चीज़। दक्षिण देवदासी प्रथा ये है कि दक्षिण भारत के कुछ हिस्से जहाँ पे एक धार्मिक प्रथा है जिसमें देवता या मंदिर के साथ महिलाओं की शादी कर दी जाती है और बाद में अवधि देवदासियों का यौन उत्पीड़न भारत के कुछ हिस्सों में एक रिवाज बन गया है। मतलब मैं उस महिलाओं का एक मंदिर से या किसी मंदिर में देवता, मतलब मंदिर के किसी देवता से उनका विवाह करा दिया जाता है और बाद में उन देवदासियों के साथ उनके यौन, मतलब उनके यौन, उनको यौन उत्पीड़ित किया जाता है। और ये हिस्सा, मतलब ये जो रूल्स है ये बना दिया गया है कि ये होना ही होना है, तो भारत के कुछ हिस्सों में ये एक रिवाज सा बन गया है।
तो यही था और ये हमारा अब कंप्लीट हो गया S O C five zero five society and culture in contemporary India हमारा। तो इसमें जो मेरा, मैंने सेकंड जो था वो नारी वाला उस पर मैंने किया है। तो आप लोग अगर कल वाला वीडियो है उसको और ये वाली वीडियो, इन दोनों को मिक्स करके आप लोग लिख लीजिए। आई थिंक नौ दस पेज हो जाने चाहिए और हज़ार वर्ड है तो आठ से सात आठ नौ पेज तो बहुत है। दस हो जाए तो और भी बढ़िया है, क्योंकि हज़ार है, हज़ार सुनने में भी वो है तो उसको लिखना भी पड़ेगा। सो आप लोग इसे देखिए और वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और कमेंट करके बताइए वीडियो आप लोग को कैसा लगा। और नेक्स्ट वीडियो आप लोग को चाहिए, किस पे वीडियो चाहिए वो चीज़ आप अगर हमें कमेंट करके बताएंगे तो वो मेरे लिए और भी सही रहेगा। नहीं तो फिर मैं तो आप लोग को दूंगी ही वीडियो S O C five zero three जो है डेवलपमेंट वाला उस पर देखती हूँ तो वीडियो देती हूँ, या फिर पर्सपेक्टिव वाला है। अभी तो चार वीडियो मतलब चार जो और अपने कोर्स थे उन चारों पे भी लिखना है। ये तो पाँचवें कोर्स का मैं बताई हूँ, देखती हूँ तो नेक्स्ट वीडियो मैं चौथे पे बनाऊँगी। So thank you so much मेरे इस वीडियो को देखने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए, और प्लीज़ मेरे वीडियो को ऐसे ही देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much guys.